देश के प्रदान मंत्री ने खाद्यान और ग्रोसरी आइटम की चैन को और मजबूत बनाने के लिए देश के नाम संबोधन दिया लेकिन मेगनगर प्रिशासन द्वारा घर पहुँच कर फल और सबजी की सेवप्रदान करने वाले छोटे व्यापारियों का सामान और तराजू तथा उनके बाट जब्त कर बेवज़े गरीब परिवार को बदहाली के आशू रुलाया जा रहा है मेगनगर प्रिशासन का भेदभाव पूर्ण रवया हर किसी के समझ से परे है मातर पास्तो रुपे की चालानी का एरवाई करके बुठका बीडी सामान ले जाने वाले लगजरी कारवाहन को छोड़ दिया जाता है वो इस सरकार के नियम और शर्त के आधार पर घर पहुंचकर सेवर देने वाले परिवारों को प्रिशासन द्वारा बेवज़े परेशान किया जा रहा है यह वो गरी परिवार हैं जिनका चूला और दोवक्त की रोटी का जुकार फल सब्जी और छोटे धंदे के वज़े से रोजी रोटी कवाकर बुजर्बसर होता है करमार यह मांगे कि साा सान के अनुसाा अम सब्जी बेच हैं तो हमको एक महिने जाया जाए हम पर यह खरा हो जाती हो फेकना परती आते इस पूरे मामले की शिकायत लेकर इस्थानी सबजी और फल व्यापारी विधायक वायस डियाम के पास पहुंची और अपनी पीडा बताई विधायक ने गरीब लोगों को न्याय दिलाने की बात कही और पांसो रुपे का चालान बनाकर धूमरपान की कारवाहन छोड़ने पर नाराजगी भी व्यक्त की अब प्रिशासन को यह तैकर ना है कि वह भेदभाव पूर्ण रविया छोड़कर चोटे गरीब परिवारों को नियम और शर्तों के अंसार व्यापार व्यवसाय करने दिया जाए ताकि उन्हें अपने गाड़ी कमाए कि सब्जी और फल सड़कों पर ठेकना ना पड़े और लोगों को घर घर तक सामान उपलब्ध हो सके यह सब्जी बादी वाले लोगों ने जो फल फ्रूट वालों ने मिरों को आवे दन दिया है उसको एहें से अभी फोन करके बात किये और अभी वह आ रहें एक अनंगंटे में इनका निराकन करने और पुलिस ने अगर कोई चीज़ उनके पाथ से ली हो तो तुरंट वह एहपी सापको फोन करने एहज़ लगा जर देना करा यह crops कर देना वो ठीक नहीं है, वो पुलिस ये पफस्पात नहीं किया जाए, यह अभी गलेप्र साब से बात करो, यह अभी साब से भी बात करो